हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के मैं इस वीडियो में बात करने वाले हैं IREDA के बारे में। तो बेसिकली यहाँ पर एक बड़ी रिपोर्ट निकल के आई है जो कि मैं आपको यहाँ पे पूरी तरीके से दिखाने वाला हूँ, और क्या कुछ है इस रिपोर्ट में, उसका इम्पैक्ट क्या कुछ पड़ेगा वो भी हम इसी वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। और ये जो बड़े बयान भी निकल के आए हैं तो उनका इम्पैक्ट शेयर के प्राइस पर क्या पड़ सकता है वो भी हम इसी वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। साथ के साथ दो ऐसे स्टॉक के बारे में बात होगी जो कि आपको corporate action in the form of bonus और डिविडेंड दिखाने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए सो that आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखो कि सबसे पहले मैं इंडाइसिस दिखा देता हूँ जिससे ये स्टॉक बिलोंग करता है। बीएसई फाइनेंशियल सर्विसेज ये इंडेक्स है जिसमें आज लगभग एक परसेंट तक की गिरावट हुई है। इवन निफ्टी बैंक में ही बड़ी गिरावट थी और सेंसेक्स और निफ्टी में ही बड़ी गिरावट थी, लेकिन ये पर्टिकुलर इंडेक्स बेंचमार्क है IREDA के लिए, तो मैंने आपको इसलिए यहाँ पर ये शो किया है। अब अगर हम IREDA की बात करें तो लगभग मोर और लेस सेम मूवमेंट देखने को मिला है। एक सौ तीन रुपये नब्बे पैसे की क्लोजिंग है और एक सौ छः रुपये तक का हाई बनाया था। लगभग 1.14% की गिरावट है और यहाँ पर पूरे दिन मूवमेंट कुछ ऐसा ही देखने को मिला, यानी कि कोई बहुत बड़ी फ्लक्चुएशन शेयर के अंदर देखने को नहीं मिली। अच्छी बात यह है सौ रुपये से ऊपर अभी भी ट्रेड कर रहा है, सौ रुपये से नीचे नहीं गया है गिरावट के बाद भी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, ट्राइडेंट पर वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी है, थोड़ी सी रीच कम है इसलिए बहुत सारे लोगों के पास वो वीडियो नहीं पहुंच पाई है। आज 20% का सर्किट लगा है, फ्राइडे के दिन 12-13% तक का मूवमेंट था और यहाँ पे बहुत बड़ा धमाका आने वाले टाइम में भी होने वाला है। तो इस वीडियो के बाद जाकर जरूर देखना, सारी चीज़ें वहाँ भी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। अब देखो वॉल्यूम और डिलीवरी का डेटा मैं आपके सामने रखूं तो 1 जनवरी से लेके 5 जनवरी तक का डेटा आपके सामने रख दिया है, जिसमें डिलीवरी परसेंटेज एक अच्छे परसेंटेज के साथ देखने को मिल रही है, यानी कि फर्स्ट जैन को 36.8%, फिर 39%, 41%, 33% और 34.4% आपको यहाँ पर डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिल रही है। इसका मतलब ये है कि मोमेंटम जो है वो थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है, शेयर में जो सेलिंग प्रेशर है उसका कोई बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट शॉर्ट टर्म में नहीं पड़ने वाला है। ठीक है, तो ये है कहानी अब तक की मैंने आपके साथ शेयर करी। अब मैं आपके सामने रखता हूँ एक रिपोर्ट जिसमें काफ़ी हद तक बड़ी चीज़ों पर फोकस किया गया है।
Seminar on renewable energy for the sustainable future planned during the vibrant Gujarat. यानी कि अगर आप यहाँ पर देखोगे तो 5 जनवरी को as a part of vibrant Gujarat global summit, जो कि अगले हफ्ते शेड्यूल्ड है, यानी कि 11 जनवरी को आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाली है, पूरी तरीके से रिन्यूएबल एनर्जी पर यह सेमिनार होने वाला है। और ये एक काफ़ी बड़ा सेमिनार है जिसमें अगर आप देखो तो ये जो कंपनी जैसे कि I R E D हो गई, प्लस सुजलॉन भी हो गया, इसमें वो कवर भी हो जाएगा, तो इन पर बहुत बड़ा फोकस रहने वाला है क्योंकि ये मार्केट लीडर हैं अपने सेक्टर में। कंपनी के सीएमडी प्रदीप कुमार दास ने ईटी से बात करते हुए कहा कि हम अपनी विशेषज्ञता शेयर करते हैं और हम किसी भी कंपटीशन को लेकर चिंतित नहीं हैं। यानी कि इनके सीएमडी से भी बात की गई थी तो उन्होंने यहाँ पे बोला कि हमें कंपटीशन से फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जो हमारी स्पेशलिटी है उस पर हम पूरी तरीके से फोकस करते हैं। उन्होंने कहा कि आईआरई और पीएफसी के संबंध में धारणा में बहुत अंतर है, उस धारणा अंतर को कम करना होगा। निजी क्षेत्र के संबंध में भी धारणा में काफ़ी अंतर है। यदि आप सितंबर की बुक को देखेंगे तो 77% प्राइवेट सेक्टर की बुक है। इसके बावजूद हमारे पास 1.67% के नेट एनपीए है। यदि आप सितंबर के आंकड़े को लें तो पिछले 36 सालों में हमारा क्यूमुलेटिव राइट ऑफ एक लाख सात हज़ार करोड़ रुपए के कुल वित्त के मुकाबले सिर्फ 203 है। इसलिए हम गुणवत्ता को बनाए रखना जारी रखेंगे। यानी कि इन्होंने अपने फंडामेंटल्स फाइनेंशियल्स को शेयर किया और बताया कि कैसे इन्होंने इम्प्रूवमेंट किया है पिछले कुछ सालों में और इसी मूवमेंट को ये कंटिन्यू आगे भी रखना चाहते हैं। अ, अगर आप यहाँ पर देखो कि उनसे पूछा गया कि यदि I R E D A को नवरत्न कंपनी का दर्जा मिले तो क्या बदल जाएगा, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तो उन्होंने कहा कि उन्हें नवरत्न कंपनी का दर्जा मिलने की उम्मीद है। सबसे पहले कंपनी के बारे बारे में जो यहाँ पे धारणा बनाई रखी है, कंपनी की गुणवत्ता आचरक सुधरेगा। हमने इस शेड्यूल ए और नवरत्न के, के लिए लगभग एक साल पहले आवेदन किया था और हमें 27 सितंबर को बी से शेड्यूल ए में अपग्रेड किया गया है। इससे पहले भी हमारी रेटिंग डबल ए प्लस से ट्रिपल ए स्तर पर अपग्रेड की गई है। इसलिए जिस रेटिंग में सुधार होगा वो पीएसयू पैमाने में इस प्रकार का सुधार आपको देखने को मिल सकता है और चांसेस हैं कि आपको यहाँ पर जो स्टेटस है वो नवरत्न अपडेट हो जाए। ठीक है, तो यहाँ से बहुत सारी चीज़ें आपको इम्प्रूव्ड होते हुए नज़र आएंगी। जैसे कि मैं आपके साथ पहले भी जब आरवीएनएल को नवरत्न स्टेटस दिया गया था तब भी मैंने आपके साथ वो प्रॉपर्टीज शेयर की थी।
कि ईज़ ऑफ बिजनेस होता है, प्रोजेक्ट मिलना थोड़े से और ईजी हो जाते हैं, सरकार की तरफ से हेल्प हो जाती है और गुडविल मार्केट में इंक्रीज़ हो जाती है, डेट वगैरह ईजिली मिल जाता है, फंड रेजिंग ईजिली हो जाती है, जो इनके प्रोडक्ट्स होते हैं उसकी रेटिंग इंप्रूव हो जाती है। तो काफ़ी कुछ होता है नवरत्न स्टेटस के बाद, काफ़ी अच्छा खासा इंप्रूवमेंट शेयर और कंपनी में देखने को मिलता है। ठीक है, तो ये है कहानी अब तक की यहाँ पर I R E D A की मैंने आपके साथ रख दी है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे दो ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शन दिखाने वाले हैं।
तो जो पहला स्टॉक निकल के आता है वो है न्यूज़ इन सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजीज लिमिटेड और ये आपको पंद्रह सौ रुपये के आसपास मार्केट में ट्रेड करते हुए नजर आएगा। रिटर्न्स के मामले में इसने बेहतरीन रिटर्न्स दिए हैं पिछले चार पाँच साल में, बहुत ही ज़्यादा शानदार रिटर्न्स जो दिए हैं। और अगर हम इसके फाइनेंशियल्स बात करें तो फाइनेंशियल्स भी अच्छे नज़र आ रहे हैं। देख पा रहे होगे पिछले चार साल का डेटा है जिसमें जो इनका रेवेन्यू है वो भी ग्रो करा है अच्छी खासी परसेंटेज के साथ, प्लस प्रॉफिट भी आपको यहाँ पे बढ़ते हुए नज़र आ रहा है। कंपनी आपको जो कॉर्पोरेट एक्शन दिखाने वाली है वो है बोनस, और बोनस आपको वन रेशियो वन का देखने को मिलने वाला है। 12 जनवरी 2024 इसकी एक्स डेट निकल के आती है और यहाँ पे अगर आपने 12 जनवरी से पहले पहले अगर इसमें निवेश किया है तो फिर डेफिनेटली आपको यहाँ पे बोनस का बेनिफिट मिल जाएगा और जो प्राइस आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है वो भी आधे दामों पर ट्रेड करेगा, लेकिन फेस वैल्यू सेम रहने वाली है। वहीं अगर हम अपने दूसरे स्टॉक के बारे में बात करें जो कि आपको डिविडेंड देने वाला है तो वो है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज लिमिटेड यानी कि टीसीएस। टीसीएस अगर आप देखते हो तो डिविडेंड कॉन्टीन्यूसली देता ही है और मोस्टली लोग इसमें निवेश भी इसलिए करते हैं कि उनको टाइमली डिविडेंड के तौर पर एक रेगुलर इनकम जो है वो मिलती रहे। 19 तारीख को आपको यहाँ पे जो है वो डिसाइड हो जाएगा कि कितने अमाउंट का जो डिविडेंड है वो दिया जाएगा, लेकिन ये तो ऑलरेडी कंफर्म हो चुका है कि डिविडेंड मिलेगा, लेकिन 19 तारीख को आपको ये भी कंफर्म हो जाएगा कि किस अमाउंट का डिविडेंड जो है वो दिया जाएगा। तो ये है तीनों स्टॉक के बारे में मैंने आपके सामने प्रॉपर इन्फॉर्मेशन रख दी है। आई होप आपको वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।